तो कैसे हैं आप सब दर्शकों? I hope you all are doing good. मैं किंजल कटारिया, मेरे channel cook to live with Kinjal पे आप सबका स्वागत करती हूँ। आज rajma chawal बन रहा है। वाओ, सुनकर ही कितना टेम्पटिंग और यमी लग रहा है, और खाने में तो mm, मुझसे वेट नहीं हो रहा। So without wasting your precious time let's get started. ये rajma है, इन्हें मैंने अच्छे से वॉश किया है। ये चावल है, इन्हें मैंने प्रेशर कुकर में फाइव विसल लगाकर दोनों को कुक किया है। वैसे यूजुअली मैं प्याज वगैरह की चॉपिंग मेरे वीडियोस में नहीं बताती हूँ, बट आज मैंने स्पेशली आप सबको एक अच्छे कॉन्सेप्ट के लिए ये दिखाना चाहा है, जस्ट because rajma एक पंजाबी डिश है और पंजाबी डिशेस में प्याज की कभी भी कोई ग्रेवी नहीं पड़ती। यस, आपने ठीक सुना है, प्याज के हमेशा बड़े-बड़े चंक्स काटे जाते हैं सो that उसका फ्लेवर बरकरार रहे। देखिए मैंने कितने बड़े-बड़े चंक्स रखे हैं, इनको बिल्कुल भी ग्रेट या ग्रेवी करके या एकदम से उसका टेस्ट नहीं निकाल देना है। तो चलिए आगे के फ़ायदे मैं आपको आगे थ्रू आउट द वीडियो बताती रहूँगी। तेल गरम हो चुका है टू टीस्पून, उसमें राई डाला है, राई को थोड़ा सा क्रैकल होने देना है। उसके बाद जीरा, हींग, हल्दी और कड़ी पत्ते। ये हो गया मेरा तड़का। कड़ी पत्ता मैं ऑलवेज तड़के में डालना प्रेफर करती हूँ, जस्ट because उससे फ्लेवर काफ़ी बढ़िया आता है। और सीधा यहाँ पे बड़े-बड़े चंक्स वाला मेरा फेवरेट प्याज जा रहा है। प्याज को ग्रेवी नहीं करना एक वन ऑफ द रीज़न इसमें ये भी है, जस्ट because वो जब गैस पर धीमी आंच पर कंटिन्यूसली स्टर होता है, भूनता है, तो उसमें एक बहुत ही अच्छी महक आती है, वो सौंधी सौंधी खुशबू। अगर आप ग्रेवी करेंगे तो ये खुशबू आएगी ही नहीं, I can bet you for that. और इसीलिए पंजाबी सब्ज़ी हो या पंजाबी कोई भी आप डिश ले लो, उसमें प्याज को या तो एकदम ही स्मॉल फाइनली चॉप करेंगे, बट उनको कभी भी ग्रेवी नहीं करते हैं। मैंने सॉल्ट ऐड किया है, ginger garlic chilli paste add किया है। सॉल्ट मैं इसके लिए यहाँ पे ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा ये क्विक कुक हो जाए। इसे ढककर मैं पका रही हूँ थोड़ी देर, फिर आगे का प्रोसेस करेंगे। और rajma उबालने के टाइम भी मैंने थोड़ा सा सॉल्ट उसमें ऐड किया था। देखिए आफ्टर फाइव मिनट्स प्याज अच्छे से थोड़े से क्रिस्प जैसे हो गए हैं, गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। बस यही टाइम पे अब टोमेटो ग्रेवी जा रहा है। दो बड़े साइज़ के मैंने टोमेटो को मिक्सी में चला लिया था। नहीं, बिल्कुल भी उनको गैस पे वगैरह सेक या ब्लांच करके नहीं लिया है। कच्चे टमाटर ही मैंने मिक्सी में घुमा के मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इसका भी एक रीज़न है, ब्लांच किए हुए टमाटर में से टेस्ट निकल जाता है, तो मैं कच्चे टमाटर पीस के ही डाल रही हूँ। और यहाँ पे जितना हो सके उतना ज़्यादा मैं यहाँ पे पकाऊंगी, सो that यहाँ पे उनकी वो सौंधी सौंधी खुशबू प्याज के साथ मिलेगी, टमाटर अपना पानी छोड़ेगा, उसकी खटास मिक्स होगी प्याज में और बढ़िया सी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। यहाँ पे मिर्ची और धनिया पाउडर यहाँ पे ऐड कर रही हूँ मैं।
और बस मसाले जाने के बाद अब मसाले भुन रहे हैं। बस कंटिन्यूसली स्टर करना है, ये सब कुछ लो टू मीडियम फ्लेम पे काम होगा, बिल्कुल भी हाई फ्लेम नहीं रखनी है, नहीं तो सब कुछ जल जाता है। और जितना चलाते रहेंगे उतना बेटर है, क्योंकि ये जो मसाला है, ये जो ग्रेवी मतलब ये जो भी रेडी हुआ है मेरे सामने, यही इसका मेन की पार्ट है। अगर यहाँ पे आप मिस्टेक कर देंगे तो फिर आगे के प्रोसेस में फिर rajma जाएगा, वो पानी, वो सब मज़ा नहीं आएगा फिर। यहाँ पे अब rajma ऐड कर रही हूँ मैं। देखिए अच्छे से बॉईल भी हो गया और मैंने rajma का पानी फेंका नहीं है, वहाँ पे भी मैंने एक ग्लास ऐड करके ही उसे कुक किया था rajma को, और वही पानी मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ आफ्टर स्टीमिंग जो rajma में पानी बचा था, क्योंकि उसमें भी बहुत ज़्यादा अच्छा फ्लेवर होता है। अभी आपको ये थोड़ा कंसिस्टेंसी वाटरी लग रहा होगा, बट देखिए after five to seven minutes of boiling ये देखिए कैसे ऑयल अलग रिलीज़ होने लगा है और कितना अच्छे से बॉईल हो रहा है। और जितना ज़्यादा बॉईल होगा उतना ज़्यादा सब्ज़ी में टेस्ट आएगा, क्योंकि ये सारा पानी जल जाएगा, धीरे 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 वेपोरेट हो जाएगा और टेस्ट जो है वो कढ़ाई में रह जाएगा। फिर भी आपके ऊपर है, अगर आप ज़्यादा गाढ़ा चाहते हैं तो आप थोड़ा पानी इसमें कम डाल सकते हैं। मुझे ये थोड़ा मिक्स पसंद है, लाइक ज़्यादा ग्रेवी नहीं, ज़्यादा वाटरी नहीं, मीडियम पसंद है, तो मैं मैंने इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से रखी है। अब यहाँ पे मुझे सॉल्ट का थोड़ा डाउट आ रहा था करके मैंने यहाँ पे एक छोटे से बाउल में एक स्पून जितना rajma निकाल लिया है। टेस्ट कर रही हूँ so that I can understand कि नमक कम है या ज़्यादा। देखिए मैं नमक कभी भी पहले से ज़्यादा नहीं ऐड कर लेती हूँ, क्योंकि कम हुआ तो उसका आप सॉल्यूशन निकाल सकते हो, टेस्ट करके दोबारा डाल सकते हो, बट एक बार ज़्यादा डल गया तो उसका फिर आपको बहुत सारे दूसरे दूसरे नुस्खे अपनाने पड़ेंगे, शुगर या गुड़ या ये सब आपको डालना पड़ेगा। देखिए मुझे कम लग रहा था, मैंने थोड़ा सा ऐड किया है क्योंकि क्वांटिटी ऑफ कोर्स थोड़ी ज़्यादा है। After again five to seven minutes of boiling gas की फ्लेम ऑफ करके मैंने यहाँ पे कोरिएंडर से गार्निश किया है। देखिए पानी कितना ज़्यादा था, आपको वहाँ पे उसके निशान दिख रहे होंगे और सारा पानी बॉईल होके बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ गया है। यहाँ पे मैंने जो जिंजर है उसके जूलियंस काट कर इसे गार्निश किया है, राइस के साथ सर्व किया है। आप अगर चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक शेयर कमेंट कीजिए। मेरे चैनल पे न्यू है तो उसे सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन को हिट कीजिए। Thanks for watching and please guys share कीजिए प्लीज़। Thank you.